मंडी चनपत के अराध्य माने जाने बाले देव कमरुनाथ एक वर्ष के बाद छोटी काशी के नाम से बिख्यात मंडी शहर पहुँच गए हैं आपको बता दें कि देव कमरुनाथ 12 मार्ट से शुरू होने जा रहे अंतरास्ट्री शिबरात्री महोत्सप में भाग लेने आए हैं देव कमरुनाथ के काफले ने करीब 3 बजे मंडी शहर में प्रवेश किया डोल नगारों की थाप के साथ निकली देव कमरुनाथ की शुबह यात्रा के सभी नीद दर्शन किये और आश्र बात लिया सबसे पहले देव कमरुनाथ की छड़ी को राज माधव राय मंदर ले जाये गया जहां प्रश्रासन की तरफ से डीसी मंडी रिद्वेक ठाकु ने उनका स्वागत किया इसके बाद देव कमरुनाथ को परंपरा के अनसार राज परिवार के सदस्य के पास ले जाये गया जहां परिवार के मुख्या ने देव कमरुनाथ का स्वागत किया बहीं देव कमरुनाग के पुचारी और अन्य करदारों ने हाल ही में हुए राज परिवार के पिछले मुख्या के निधन पर शोग जदाया और परिवार को सांतम न दी बहीं देव कमरुनाग और अन्य देवी देवताओं का मंडी में आगमन हो गया है उन्होंने बताया कि शिपरात्री के मौके पर मंडी शहर में बड़े हवन का आयोजन के जाएगा और लगू शोभय यात्रा भी निकाली जाएगी उन्होंने बताया कि 12 मार्च को अंतर रास् में बड़ शड़कर भाग लेने का आहवान किया है वहीं देव कमरुनाग के मंडी आगमन से पहले बारिश की बचारे भी गिरी मानेताओं के अंसार देव कमरुनाग को बारिश का देवता भी कहा जाता है और ऐसा बताया जाता है कि देवता के मंडी आगमन से पहले बारि की बचारें हर वर्ष किरती हैं लोगों में देव कमरुनाग के मंडी आगमन को रेकर भारी उत्सा देखने को मिल रहा है देव कमरुनाग 18 मार्च तक मंडी शहर के टारना माता मंदर में विराज मान रहेंगे और उसके बाद बापिस अपने मूलसान को लोट जाएंगे अज मंडी शिवरात्री के अवसर पर बड़ा देव कमरुनाग जी यहां पर मंडी पधार चुके हैं साथ ही साथ जो बाकी देवता उनके पश्चात जो यहां पर पहुंच चुके हैं और उसके बाद आने वाले आज रात तक और अगले कल तक हमारे पास बाकी भी सारे देव जो महां श्वरात्री के दिन के बाद बारत तारिक को विदीवत तरीके से हमारा श्वरात्री मेला वो शुरू होगा जिसके अध्यक्स्ता मानिया मुख्यमंत्री महादे करेंगे